एकादशी व्रत का पारण हमेशा शुभ मुहूर्त में करना चाहिए। ऐसा करने से शुभ फल की प्राप्ति होती है और व्रत उचित मायनों में पूरा होता है। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। हमेशा एक क्वेश्चन आता है कि हमें व्रत का पारण के बारे में बताइए, और व्रत के पारण की विधि मैं बहुत चैनल पर दे चुकी हूँ। अमावस्या या पूर्णिमा का व्रत हो या फिर एकादशी का व्रत हो, व्रत की पारण विधि बताई है कि किस तरह से हम थाली निकालते हैं, कैसे बायना निकालते हैं, कैसे सीधा निकालते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर विजिट करेंगे तो आपको पूरा वीडियो मिलेगा। मैं आपको बता रही हूँ एकादशी व्रत जब हम करते हैं तो हमें पारण कैसे करना चाहिए। व्रत का पारण जब हम करते हैं ना, तभी हमें व्रत का फल मिलता है। तो एकादशी का जो व्रत होता है उसका पारण सूर्य उदय के बाद किया जाता है। अगर द्वादशी तिथि सूर्योदय से पहले समाप्त हो जाए तो सूर्य उदय के बाद ही व्रत का पारण करना चाहिए। द्वादशी तिथि के अंदर पारण करना भी पाप के समान ही माना जाता है। तो मैं आपको बता रही हूँ कि द्वादशी तिथि में हमें पारण कैसे करना चाहिए। आप जो घर में खाना बनाते हैं, बिना लहसुन प्याज का आपको खाना बनाना है, कोई भी तामसी खाना नहीं बनाना। और आप किसी ब्राह्मण को अपने घर पर इनवाइट कीजिए, उनको खाना खिला दीजिए। अगर ऐसा संभव नहीं है तो आप खाना थाली लगाकर मंदिर में दे आइए। मंदिर में जाना भी संभव नहीं है तो आप किसी गाय को खिला दीजिए। गाय भी आपके घर के पास नहीं है तो फिर आप सूखा सामान निकाल कर किसी को दे सकते हैं, या फिर पैसे उठा के रख दें और किसी भी गौशाला में कहीं आप तीर्थ स्थान पर जाते हैं वहाँ आप दे सकते हैं। अगर आप वर्किंग हैं, आपके पास इतना टाइम नहीं है, खाना कुक बनाती है और जो आपको पूजा का खाना खुद ही बनाकर निकालना है, तो आप आटे की लोई बनाएं, उसमें चावल, चने की दाल, गुड़, घी, हल्दी मिला लें और उसकी पांच लोइयां बनाएं और आप गाय को खिला सकते हैं, सांड को खिला सकते हैं, जो नंदी होता है आप उसको भी खिला सकते हैं। सूखा सामान निकाल कर रख लें, पैसे उठा कर रख लें और आप वो मंदिर में देकर आ सकते हैं। लेकिन एकादशी का जो पारण होता है ना, उसका जो खाना हम निकालते हैं वो हमें किसी ब्राह्मण को, मंदिर में या गाय को ही देना चाहिए। अगर आप दान कर रहे हैं तो आप किसी गरीब को, ज़रूरतमंद को दे सकते हैं, लेकिन जो सही मायनों में पारण होता है वो किसी ब्राह्मण देव को या मंदिर में या गाय को ही देना चाहिए। किसी कारणवश आप प्रातःकाल में अगर पारण नहीं कर पाते हैं, जैसे आजकल शिफ्टों में जॉब होती है या कहीं आप बाहर गए हुए हैं, वहाँ से आने में समय लग रहा है, तो आप ना फिर दोपहर के बाद ही पारण करेंगे। दोपहर को पारण नहीं करना चाहिए। या तो आप मॉर्निंग में करेंगे या तो फिर आप संध्या काल में करेंगे। तो ये कुछ विशेष नियम होते हैं जो मैं आप तक पहुंचा रही हूं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, क्योंकि इसी तरह से पता नहीं किसका भला हो जाता है। एकादशी का व्रत सभी लोग करते हैं, लेकिन सभी नियम सबको नहीं पता होते हैं। आप हमारे वीडियो को शेयर कीजिएगा और हमारे एकादशी प्लेलिस्ट को एक बार चेक कीजिएगा, वहाँ पर विजिट कीजिएगा, आपको एकादशी से संबंधित बहुत सारे वीडियो मिलेंगे।
एक सवाल आया था कि पारण का मतलब क्या होता है, तो व्रत को तोड़ना पारण कहलाता है, यानी जब हम व्रत को खोलते हैं तो ये द्वादशी तिथि की पहली एक चौथाई विधि होती है। व्रत तोड़ने के लिए सबसे सही समय प्रातःकाल का होता है और व्रत करने वाले श्रद्धालुओं को दोपहर के समय में कभी भी व्रत नहीं तोड़ना चाहिए। अगर कोई भी प्रातःकाल कारण में अपना पारण नहीं कर पाते हैं, सक्षम नहीं है, तो फिर दोपहर की बात करें। ये मैं दोबारा से आपको एक बार फिर बता रही हूँ। कभी-कभी एकादशी व्रत लगातार दो दिन के लिए हो जाता है, तब एकादशी व्रत दो दिन होता है ना, तब आपके परिवारजनों को पहले ही दिन एकादशी का व्रत कर लेना चाहिए। दूसरे दिन वाली एकादशी को दूजी एकादशी कहते हैं। संन्यासी, विधवाओं और मोक्ष प्राप्ति के इच्छुक श्रद्धालु दूजी एकादशी के दिन का व्रत करते हैं। तो जब जब एकादशी व्रत दो दिन होता है तब तब दूजी एकादशी को आपको और वैष्णव एकादशी का ही दिन आपको करना चाहिए। तो मैं आपको ये वीडियो जो दे रही हूँ वो मैं पहले भी एक बार दे चुकी हूँ, लेकिन मेरे पास कमेंट्स आए थे बहुत कि एक बार दोबारा से बता दीजिए, तो मैं आपको फिर से ये वीडियो दे रही हूँ। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। आपके मन में जो भी कोई सवाल है तो आप हमारे कमेंट्स बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। एकादशी के दिन तुलसा जी में जल भी नहीं देना चाहिए और तुलसा जी एक दिन पहले ही तोड़ के रख लेनी चाहिए। द्वादशी को जब आप पारण करेंगे तो आप भगवान को जो भोग लगाएंगे उसमें आपको तुलसा जी जरूर रखनी है। आपको तुलसी दल रखना है तो आप इसलिए पहले ही तुलसा जी को तोड़ के अपने पास रख लें दल। तो इस तरह से बिना तुलसा जी के भगवान भोजन को स्वीकार नहीं करते हैं। लेकिन जब आप पारण करेंगे, गाय को भोजन खिलाएंगे या किसी ब्राह्मण को देंगे, तब आप तुलसी का पत्ता उसमें से निकाल कर अपने मंदिर में ही रख लीजिए भगवान के पास। तो मैंने आपको बहुत ही सरल तरीके से पारण विधि बता दी है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को यहीं समाप्त करती हूँ। जय श्री कृष्णा, राधे राधे। बने रहिए मेरे चैनल पर ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए।